सो हाय गाइस, कैसे हो सारे के सारे। तो इस बार मतलब अब से हम news लाया करेंगे रोज़ वीकली। अभी हमने इसका नाम नहीं सोचा है, नाम कमेंट सेक्शन कमेंट बॉक्स में आप बता देना मेरे को क्या नाम रख सकते हैं। अभी मैं वीकली ला रहा हूँ, देखते हैं कितना आप रिस्पॉन्स देते हैं, फिर हम देखते हैं डे टू डे भी ले आएँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो, पहली news आती है एसोस की तरफ से। एसोस के tuf A15 और A17 इस वीक लॉन्च हुए हैं। A15 आपको पता ही है 15 इंच में है और A17 17 इंच में, और जो कि AMD Ryzen 4000 सीरीज़ के साथ आते हैं। बेस वेरिएंट इनका 61,000 है, जो कि अभी अवेलेबल नहीं है, अवेलेबल हो जाएगा। तो हम सेकंड news की तरफ बढ़ें तो सेकंड news आती है Samsung Galaxy Tab S6 Lite launch होने वाला है 8 जून को इंडिया में। S6 जो आता है टैब S6, उसका प्राइस अप्रॉक्स 60,000 है। एंड जो ये लाइट आएगा इसमें विद एस पेन आएगा और 10.4 इंच की इसमें स्क्रीन दी गई है। सो थर्ड में थर्ड news की बात करें तो आपको पता ही अमूल का Twitter Account Blocked हो चुका है, क्योंकि उन्होंने चाइना के ऊपर एक ऐड बनाया था। उनका पुराना तरीका एड्स वो बनाते हैं, लेकिन उन्होंने चाइना के ऊपर एक ऐड बना दिया जिसे ट्विटर वाले ने उनका अकाउंट ब्लॉक कर दिया है थोड़े समय के लिए। उसके बाद हम फोर्थ news पे आए तो फोर्थ news में आपको पता है CarryMinati का नया सॉन्ग आया है जो कि हिट जा रहा है। उन्होंने एक रिकॉर्ड बना दिया है 24 आवर्स में टॉप 20 वीडियोस में वो आ चुके हैं, जो सबसे ज़्यादा व्यूज़ उन्होंने कलेक्ट करे हैं इन 24 आवर्स। तो जाके देखिए और उसके रिकॉर्ड्स बनवाइए। उसके बाद हम नेक्स्ट news पे आए। अगली news पे आए तो आपको बता दें कि Redmi 9 जो कि अभी लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन फिलीपींस की एक वेबसाइट पे लिस्ट हो चुका है, लिस्टेड है। तो उसमें हम बता दें उनका प्राइस उनके अकॉर्डिंग मैंने कन्वर्ट करा है रुपीज़ में, तो वो 10,500 में आपको देता है three G B plus sixty four G B वाला वेरिएंट, और eleven thousand and three hundred में आपको देता है four plus sixty four G B वाला वेरिएंट, जिसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच की स्क्रीन दी गई है and Media Helio G eighty octa core processor दिया गया है विद क्वाड कैमरा सेटअप। ये भी लॉन्च नहीं हुआ है, देखते हैं इसमें असली स्पेसिफिकेशन इसकी क्या होंगी इंडिया में। और इसमें बैटरी दी गई है five hundred five thousand and twenty M H की बैटरी है विद एटीन वॉट की फास्ट चार्जिंग। देखते हैं जब ये लॉन्च होगा। अगली news पे आए तो अगली news में बता दूं, जो आपने सुना ही होगा Mitron App प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया गूगल की तरफ से, और प्राइवेसी की वजह से ये रिमूव हुआ है या एंटी चाइना की वजह से, एंटी चाइनीज़ मतलब इसको कहा गया, इसलिए इसको उड़ा दिया गया। और इसके साथ ही एक ऐप और था कि remove China app, जो कि आपके फ़ोन में से चाइना की जितने भी ऐप से रिमूव कर देता है, ये ऐप भी उड़ा दिया गया है गूगल प्ले स्टोर से। सो देखते हैं आगे क्या होगा इसमें भी।
अगली news पे आए तो गैलेक्सी A31 लॉन्च चुका है। जी हाँ, Samsung Galaxy A31 launch हो चुका है इंडिया में, जो रुपीज़ ट्वेंटी टू थाउजेंड का ही मानिए, विथ सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ आया है। एक ही वेरिएंट है इसमें एंड ये सिक्स पॉइंट फोर इंच की इसकी स्क्रीन है, क्वाड कैमरा है, forty eight plus eight plus eight and plus five, मतलब चार इसमें कैमरा है इतने एम पी के। उसके बाद आते हैं इसमें बैटरी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम ए एच की इसमें बैटरी दी गई है, फिफ्टीन वॉट की फास्ट चार्जिंग है। प्राइस ज़्यादा है लेकिन इनको फास्ट चार्जिंग और देनी चाहिए थी, अब एटीन वॉट तो देनी चाहिए थी, फिफ्टीन वॉट दिए। चलो कोई बात नहीं, सैमसंग है, एक अच्छी कंपनी है। <laughs> उसके बाद आते हैं हम नोकिया का एक स्मार्ट टीवी लॉन्च हो चुका है। जी हाँ, नोकिया इंडिया में स्मार्ट टीवी की लाइन में उतर चुका है, जिसका प्राइस है थर्टी टू थाउजेंड। जी हाँ, इतना सस्ते में इन्होंने एक फोर्टी थ्री इंच का स्मार्ट टीवी लॉन्च कर दिया है विद जे बी एल की ऑडियो है, flipkart पे अवेलेबल है, आप जाके चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम news आए, ये हमारी लास्ट news है इस वीकली news की सीरीज़ की, वो है कि रियलमी का थर्टी टू इंच और फोर्टी थ्री इंच का एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी इंडिया में लॉन्च हो चुका है। जी हाँ, रियलमी भी टीवी की लाइन में उतर चुका है। दो कंपनी इस वीक में उतरी हैं, एक है नोकिया और रियलमी। तो ये रियलमी का टीवी भी flipkart पे अवेलेबल है। थर्टी टू इंच की जो एम आर पी है वो है थर्टीन थाउजेंड एंड फोर्टी थ्री इंच का जो एम आर पी है वो है ट्वेंटी टू थाउजेंड। देखते हैं अब सभी उतर रहे हैं, पहले एम आई और सब सब एक दूसरे से कम्पीट करेंगे। पहले फ़ोन में करते थे, अब टीवीज़ में भी करेंगे। तो देखते हैं एल जी और सोनी का क्या होगा। सो, यही थी हमारी लास्ट news और इस सीरीज़ के रिस्पॉन्स को मैं देखूंगा कुछ हफ्ते तो देखते हैं, उसके बाद मैं डे टू डे भी ले आऊँ। देखते हैं आप कितना अच्छा इस पर रिस्पॉन्स देते हो। एंड सब्सक्राइब कर लेना, news आती रहेगी और अनबॉक्सिंग्स भी, और मैं सोच रहा हूँ व्लॉग्स भी आएंगे बहुत जल्दी। सो लाइक भी कर देना। Bye bye.